Hello guys, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों अगर आप free fire game खेलते रहते हो और उसी बीच में आपके में whatsapp massage आ जाता है, जैसे कि देख लो मेरे में आया है, तो बहुत ज़्यादा परेशानी होता है। तो ऐसा आपके में कोई भी notification से रिलेटेड प्रॉब्लम होगा, चाहे व्हाट्सअप का हो या फिर किसी और एप्लीकेशन का हो, तो सभी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। सिर्फ तीन से चार मिनट का video रहेगा, इसको आप लास्ट तक देख लीजिए। बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगा, इससे आपका कोई notification भी मिस नहीं होगा और साथ ही साथ आपको गेम खेलते समय कोई भी परेशानी भी नहीं होगा। और ये video खास करके व्हाट्सअप के लिए ही, इसके लिए तो सब सेटिंग आपको पता चल ही जाएगा। और गाइज आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल notification को ऑन कर लीजिए। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख लीजिए, अभी मैं अपना गेम ओपन किया हुआ हूँ और अभी मेरे में whatsapp massage आ गया। इसी तरीके से अगर आप गेम खेल रहे हो उस बीच में whatsapp massage आता है तब तो आपका पूरा पूरा गेम ही बिगड़ जाता है, इसके चक्कर में आप मर भी सकते हो। तो आप चाहते हो कि आपका notification भी मिस ना हो और साथ ही साथ आपका notification भी आ जाए, मतलब कि आपको पता भी चल जाए कि कोई मैसेज किए हैं और वो आपका मिस भी ना हो। तो इसके लिए बेस्ट से बेस्ट सेटिंग है। सबसे पहले तो आपको होम स्क्रीन पे जाना है। होम स्क्रीन पे जाने के बाद जिस भी एप्लीकेशन का आप notification को ऐसा करना चाहते हैं कि notification आपके में आ भी जाए, आपको पता भी चल जाए, लेकिन आपको वो मतलब डिस्टर्ब भी ना हो गेम खेलते समय, तो उस एप्लीकेशन को आपको लॉन्ग टैप करके रखना है। जैसे व्हाट्सअप है, इसको मैं लॉन्ग टैप किया। अब उसके बाद यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन मिल जाएगा, सभी के Mobile में ऑप्शन मिल जाता है। ये ऑप्शन लगभग लगभग सिमिलर रहेगा सबके में। ऐप इन्फो पे हम लोग को जाना है, इसके अंदर आ जाएंगे तो यहाँ पर notification का एक ऑप्शन तो सभी के में मिलेगा। notification को आपको क्लिक कर लेना है। और अगर आप चाहते हैं, अगर आपका कोई ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें का notification आपके लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब notification आपको चाहिए ही नहीं, तो डायरेक्ट ऊपर वाले ऑप्शन को आप ऑफ कर दीजिए। इससे वो एप्लीकेशन कभी भी आपके में कोई भी notification सेंड नहीं कर पाएगा, यहाँ तक ऊपर में भी आपको notification दिखाई नहीं देगा। लेकिन अगर आप व्हाट्सअप का चाहते हो यार ऐसा मत करना, क्योंकि आपके फैमिली वाले या फिर आपके फ्रेंड व्रेंड मैसेज करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा जब गेम खेलते रहेंगे। तो इसको आपको ऑफ नहीं करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको नीचे में अलाउ फ्लोटिंग notification, इसको हम लोग को ऑफ कर देना है। अब मैं आपको गेम पे जा करके दिखाता हूँ इसका क्या मतलब होता है। अब मैं फिर से अपने में मैसेज करने जा रहा हूँ, तो देखिए मेरे में मैसेज आ गया, लेकिन यहाँ पर कोई भी notification शो नहीं हुआ। ऊपर को मैं ओपन करके दिखाऊंगा तो मेरे में मैसेज आया हुआ है, अभी अभी मैसेज आया, लेकिन ऊपर में आपको शो नहीं होगा। इसका मतलब ये होता है आपको सुनाई भी देगा, यहाँ पर वाइब्रेट भी हुआ मेरा Mobile, और जो मैसेज आता है तो जो साउंड आता है notification का वो भी आया है मेरे Mobile में। मतलब हम लोग को पता चल गया हमारे में कोई मैसेज आया है, कोई notification आया है, लेकिन वो गेम के ऊपर शो नहीं होगा। तो इससे आप बिल्कुल भी गेम में डिस्टर्ब नहीं होगे। आप फाइट ले रहे हो तो आराम से फाइट भी कर सकते हो। तो सिंपली आपको मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, जिस भी एप्लीकेशन का आपको ऐसा फ्लोटिंग notification को ऑफ करना है उसको आपको लॉन्ग टैप करना है, चाहे व्हाट्सअप हो या कोई भी हो, सभी मिल जाएगा। उसके बाद ऐप इन्फो पे जाना है, उसके बाद आपको notification पे जाना है।
इसके अंदर अलाउ फ्लोटिंग notification का ऑप्शन मिलेगा, सभी के में ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो इसको आपको ऑफ करना है, इसको ऑफ कर देंगे, फिर ऊपर में notification आपके में बिल्कुल भी नहीं आएगा। अब अगर आपके में फ्लोटिंग notification इंपॉर्टेंट है, आप चाहते हैं कि आपके में आना चाहिए, तो इसके लिए व्हाट्सएप का एक और सोल्यूशन है। आप व्हाट्सएप को एक बार ओपन कर लीजिए। ओपन करेंगे तो आपका कोई ऐसा ग्रुप होगा जिसमें बहुत ही ज़्यादा notification आता होगा, जिससे आप परेशान होंगे, और बाकी सबका notification को आप मैनेज कर सकते हैं, मतलब थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस चलेगा, लेकिन कोई ऐसा ग्रुप है जो बहुत ज़्यादा आपको डिस्टर्ब कर दे रहा है, तो उस ग्रुप को आपको लॉन्ग टैप करके रखना है। लॉन्ग टैप करेंगे तो ऊपर में ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पर notification को ब्लॉक करने का, तो आप पर्टिकुलर उस ग्रुप के notification को परमानेंट ब्लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको ब्लॉक कर दीजिए और यहाँ पर ऑलवेज पे सेलेक्ट कर दीजिए। अगर आप गेम खेलते समय बस उसका notification नहीं चाहते तो एट आवर वन वीक ये सब आप कर सकते हो, लेकिन आप ऑलवेज पे कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके में कभी ना आए तो ऑलवेज ठीक रहेगा। तो इस तरीके से आप व्हाट्सअप में कर सकते हैं। दूसरा एप्लीकेशन में काम तो नहीं आएगा, व्हाट्सअप के लिए परफेक्ट रहेगा। और अगर आप बहुत सारे एप्लीकेशन के notification या फिर फ्लोटिंग notification को एक साथ ऑफ करना चाहते हैं तो उसके लिए एक सेटिंग मिल जाता है, आपको अपना मेन सेटिंग ओपन करना है। उसके बाद फिर आपको सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर notification लिख करके सर्च कर लेना है। notification लिख करके सर्च करेंगे तो उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे में आपको फ्लोटिंग notification का अलग से ऑप्शन मिल जाता है। मेरे पास रेडमी का Mobile है तो इसमें का सेटिंग थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, लेकिन notification का सेटिंग तो सभी Mobile में होता है, आप सर्च करेंगे तो जरूर मिलेगा। फ्लोटिंग notification में हम क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे Mobile में जितना एप्लीकेशन है सभी यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। तो इसमें से भी आप एक ही बार तो ऑफ नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन है, आप तुरंत के तुरंत सभी में का ऑफ कर सकते हो जल्दी जल्दी। और यहाँ पर देख रहे होगे ये एप्लीकेशन गायब होते जा रहा है जैसे ही ऑफ कर रहे हैं, क्योंकि ये नीचे में आ जा रहा है। जो don't allow वाला ऑप्शन रहता है जिसमें का अलाउ नहीं रहता वो नीचे में दिखाई देने लगता है। तो ये सबको हम लोग अलाउ कर देते हैं, मैं व्हाट्सअप बस का नहीं रखना चाहता। तो इस तरीके से आप यहाँ से बारी बारी एक ही बार कर सकते हैं। अगर आपको कुछ समय के लिए करना है, जैसे आप जब तक लॉक नहीं करते अपने Mobile को तब तक के लिए ऑफ रहेगा। जैसे अभी गेम खेलने जा रहे हैं तो अनटिल लॉक को आप क्लिक कर दीजिए, सभी के सभी में का notification, फ्लोटिंग notification आपका ऑफ हो चुका है। आप इजिली गेम खेल सकते हो, कोई भी आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, कोई भी एप्लीकेशन। और जैसे ही आप अपने Mobile को एक बार लॉक करोगे, लॉक करने के बाद फिर से जब अनलॉक करोगे तो आपके में फिर से फ्लोटिंग notification ऑन हो चुका रहेगा। तो इस तरीके से आप गेम खेलने जा रहे हैं तो इस सेटिंग को कर लीजिए, उसके बाद गेम खेल लेंगे, उसके बाद लॉक अनलॉक कीजिए, सभी नॉर्मल हो जाएगा आपका और नॉर्मल तरीके से अपने Mobile को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ सेटिंग जिसको गेम खेलते समय notification problem से बचने के लिए आप यूज कर सकते हो। सो I hope दोस्तों video आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर video पसंद आया तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल notification को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे अगले video में। अभी के लिए सभी को बाय बाय।